नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त, लेखक, मॉटिवेशनल स्पीकर डॉक्टर उच्वल पाटनी साथियों, आज जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ उससे सिर्फ ये जन्म नहीं, अगले बहुत से जन्म सुधर जाएंगे आज मैं आपको दो अदभूत असाधरान कहानिया सुनाने जा रहा हूँ साथियों, एक फलो की दुकान पर एक व्यक्ति खड़ा था वो केले के दाम पूछ रहा था, दुकान दार ने उससे कहा पचास रुपे दरजन उसने सेव के दाम पूछे, दुकान दार ने उससे कहा दो सो रुपे दरजन इतने में ही एक व्रिद महिला आई, उसने पुछा केले क्या भाव दिये दुकान दार ने कहा दस रुपे दरजन, उसने पुछा सेव क्या भाव दिये दुकान दार ने कहा पचास रुपे दरजन, उस महिला ने अपने जेव से कुछ सिक्के निकाले और बड़ी छोटी सी मात्रा में फल लेकर वहां से चले गई बाजू में जो व्यक्ति खड़ाता हो है रान हो गया उसने का अभी अभी आपने मुझे केले 50 रुपे दरजन और सेब 200 रुपे दरजन बताएं और आपने इस महिला को इतना कम क्यों बताया उस दुकानदार ने जवाब दिया साब इसका दुनिया में कोई नहीं है ये मेरी दुकान पर आती है मैं कई बार इसकी मदद करना चाहता हूँ इसको दान देना चाहता हूँ इसको फ्री में फल देना चाहता हूँ ये कभी नहीं लेती, इसमें इतना ज़्यादा स्वावी मान है, और मैंने देखा है, ये जब भी मेरी दुकान आती है, उस दिन मेरी बिकरी कई गुना बढ़ जाती है, मुझे ऐसा लगता है, ये मेरी दुकान आती रहे, ये मुझसे लेती रहे, इसकी मैं जैसे ही मदद करन लग जाता है इसलिए मैं हमेशा इसको वो भाव बताता हूँ जिस भाव पर ये फल लेके चली जाए और उपर वाला मुझे महरवान हो जाए साथियों कहवत है जब आप दूसरों को देने के लिए अपनी जेव खोलते हैं उपर वाला आपको देने के लिए अपना दिल खोलता है एक अच्छे आदमी के पास धना है सो लोगों का भला होगा एक बुरे आदमी के पास धना हैगा दुनिया में किसी का भला नहीं होगा साथियो यूरोप का एक रेश्टरौ ध्यान आता है मुझे बीच में जब अनेग बार कहानी आई जिसमें यूरोप के एक रेश्टरौ की बात आई मैंने व्यक्तिकत रूप से उस रेश्टरौ को विजिट किया मैं वहां का आखो देखा हाल बता रहा हूँ जब भी उस रेस्टरों में कोई व्यक्ति जाकर एक कॉफी और करता है अपने लिए तो एक कप कॉफी मेरे लिए और एक कप कॉफी एनॉनिमस के लिए और Anonymous के लिए कार्थ है वो दो कॉफी के पैसे पटाता है एक कॉफी वो खुद पीता है दूसरी कॉफी का इस्टिकर दिवाल पे चिपक जाता है कुछ देर बाद कोई गरीब कोई अंडर प्रिवलेज अफोर्ड ना कर सकने वाला व्यक्ति आता है और उस दिवाल से वो Anonymous वाला स्टिकर उठाता है काउंटर पर लेके जाता है कॉफी पीता है चला जाता है जाने लोग ऐसा किस किस चीज के लिए करते हैं वो पिज्जा के लिए करते हैं वो बेकरी आइटम्स के लिए करते हैं वो अपने लिए लेते हैं और साथ में एक किसी अंजान व्यक्ति को मैं धन्य हूं ऐसे देशों की मानसिक्ता पर जहां इस तरीके की सोच है आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ यदि उपरवाले ने आपको सामर्थ द्वान बनाया है जितनी सामर्थों दिल से दान करेंगे एक रुपए भी लाक रुपए के बराबर काम आएगा और साथियों एक बात आपसे और कहना चाहता हूँ, जीवन में कभी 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 रिटायर होने की मत सोचना, यदि आपको लगे मेरे पास बहुत हो गया है, मेरे को और जुरुरत नहीं, मैं शांती से बैठ जाओं, तो बस उस दिन अपना पेड भर लेना, और जितना एक्स्ट गेट्स हर छण उनकी कमाई करोडों से बढ़ती है, उसके बावजूद उन्होंने कमाना नहीं छोड़ा, ये दुनिया के सबसे विनम्र लोग है, ये खुद पे सबसे कम खर्च करते हैं, आज भी अपने पुराने घर में रहते हैं, आज भी समानी गाडियों में चलते हैं आज भी lowest luxury में जीवन व्यतीत करते हैं, लेकिन ये कमाने में यकीन करते हैं, क्योंकि उन्होंने दुनिया को बदलने की ठान लिये, किसीने malaria को मिठाने का ठाना है, किसीने hepatitis मिठाने का ठाना है, किसीने AIDS मिठाने का ठाना है, किसीने प्रकृति बचाने का ठाना है, इन सब उने कुछ न कुछ ठाना है इसलिए यदि आप में कमाने की काबिलियत है मेरे दोस्त तो कभी रिटायर मत होना जीवन की अंतिम सास तक कमाना उन लोगों के लिए कमाना जो आपके जितने भागेशाली नहीं है आज आपको संकल्ब देता हूं कली कुछ दान कीजिए किसी को क कभी मजजिद में मांगते हो कभी गुर्दवारे में मांगते हो अरे हाथ ऐसा करने की जगा हाथ ऐसा करतो जिस दिन हाथ लेने वाले की जगा देने वाला हो गया ना उस दिन उपर वाला आपकी चिंता खुद करेगा और जब उपर वाला किसी की चिंता करता है तो उसको अपनी चिंता करने की जुरुत में बढ़ती और हो सके तो अपने प्रॉफिट का या और बड़ा करना हो तो अपने टर्नोवर का छोटा सा एक हिस्सा संसार के लिए रख देना आपके साथ जो आपकी टीम काम करती है आई एस आर इंटर्नल सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी उस बच्चे की शक्षा की जिम्मेदारी ले लेजिए यदि आपके स्टाफ में किसी की बिटिया की शादी हो रही है वो सक्षम नहीं है तो अपनी कंपनी में कन्यादान का एक छोटा सा फंड रखिए यदि आप क्या कोई बिमार पढ़ता है तो वो बिमारी से उसकी पू जीवन का कोई भरोसा नहीं है यदि ये वीडियो आप तक किसी के माध्यम से पहुचा हो तो प्लीज यूट्यूब पर जाईए उज्वल पाटनी चैनल को सब्सक्राइब करिए एक बात और कहना चाहूँगा इस वीडियो को आप सेकड़ों हजारों लोगों तक पहुचा मेरे कोटे में आएगा आईए मिल जुलकर एक शांदार दुनिया बनाए शुक्रिया धन्यवाद थैंक यू